सलमान खान और उनके पिता सलीम खान को जान से मारने की धमकी देने वालों की तह तक पुलिस पहुंच गई है। पुलिस को पता चल गया है कि इस साजिश के पीछे आखिर कौन है और उसकी धरपकड़ में पुलिस की छह टीमें भी निकल चुकी हैं। पांच दिन पहले सलीम खान को मॉर्निंग वॉक पर एक चिट्ठी मिली थी, जिसमें उनका और सलमान का हाल सिद्धू मूसेवाला की तरह करने की धमकी लिखी थी। अब मुंबई पुलिस ने खुलासा किया है कि यह चिट्ठी उसी गैंगस्टर लॉरेंस बिश्नोई ने भिजवाई थी, जिसने साल 2018 में सलमान को खुलेआम जान से मारने की धमकी दी थी। न्यूज एजेंसी एएनआई की रिपोर्ट के मुताबिक मुंबई पुलिस ने बताया कि जेल में बंद गैंगस्टर लॉरेंस ने ही सलमान खान और सलीम खान को धमकी भरा खत लिखा था। लॉरेंस गैंग के तीन लोग राजस्थान के जालौर से मुंबई में चिट्ठी छोड़ने आए थे। चिट्ठी छोड़ने के बाद तीनों आरोपियों ने सौरभ महाकाल से मुलाकात की थी। सौरभ महाकाल को पहले ही क्राइम ब्रांच ने गिरफ्तार कर लिया है। पुलिस के मुताबिक सौरभ महाकाल ने यह भी बताया कि गोल्डी बराड़ के जरिए ही सलीम खान तक खत पहुंचाया गया था। गोल्डी बराड़ वही है जिसने सिद्धू मूसेवाला की हत्या करवाई है। गोल्डी लॉरेंस का सहयोगी है जो कनाडा में बैठकर गैंग को ऑपरेट करता है। इधर क्राइम ब्रांच ने खत डालने वालों की पहचान कर ली है। उनसे जुड़े कुछ सुराग भी मिले हैं। जल्द ही उनको पकड़ लिया जाएगा। इस धमकी को मिलने के बाद सलमान की सुरक्षा को और बढ़ा दिया गया था। फिलहाल इस पूरे खुलासे के बाद पुलिस की जान में जान आई है। अब जल्द ही सलमान को धमकी देने वाले सलाखों के पीछे होंगे। फिलहाल इस खबर पर आपकी क्या राय है हमें कमेंट में बताइए। और भी ज्यादा ऐसी अपडेट्स के लिए bollywood pe charcha को सब्सक्राइब कीजिए।